जै मातादी दोस्तों जै मातादी जै श्री राधी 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 दोस्तों आज हम बात करेंगे तुला राशी की और ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यह राशी में जो आज सनी का जो प्रवेस हुआ है और इससे क्या होने वाला है इसको आप ध्यान से सुनिएगा तुला रास के जितने भी जातक हैं सभी लोग कुछ करना चाहते हैं कुछ बनना चाहते हैं अपने लाइफ में लेकिन उनके राश में कुछ उद्धे नहोने का भाग ये थोड़ी खराब होने के का वे परेशान रहते हैं तो चली हम आज देख लेते हैं बिना कोई देरी किये हुए कि क्या कहता है उनकी भाग राशी और क्या है उनके लिए शुब यह आपके लिए मिश्रित फल्दान करने वाला यह जो है राशी और अवस्था है रोजी रोजगार बैपार से अत्यद्धिक श्रम से लाब की परिष्थितियां बनेगी अत्यद्धिक लाब मिलेगा यदि बैपार और रोजी रोजगार आप करते हैं और किर्पया करके अपना जो बारी है जो अपनी बोली है विचार है उस पे आप नियंतर रखें क्रोध पर नियंतर रखें जो अपना क्रोध है उसको उजलित ना करें उसको क्रोध पर अपना नियंतर रखें रचनात्मक कारे में प्रगती रुजहान बढ़ेगा रचनात्मक कारे के प्रति रुजहान बढ़ेगा आपका विश्वास बढ़ेगा आपका मनोबल बढ़ेगा बिर्थ के अन्यावश्यक बाद विवाद के परिस्थितियां से बचें आप बात किसी के चक्रों में ना पड़े और किसी बात विवात की जो मामला आ रहा है आपके सामने उससे बचने का प्रयास करें और पत्नी को थोड़ा कष्ट हो सकता है आपकी जो पत्नी है आपकी जो वाइफ बीवी है आपकी उसको थोड़ा बहुत कोई कष्ट हो सकता है उसे परेशान ना हो और कर्ज लेन देन से बचें जो है आप कर्ज लेते हैं और कर्ज लेन देन से जो है आप बचाओ कीजिए क् करज लेंदिन करेंगे तो आपके लिए भी ठीक नहीं है समाजिक छेत्रों में मान समान आपका जो पत्पतिष्टा में कमी थोड़ा महसूस करेंगे और अधिक कारे विवस्ता तता भाग दौर कारे कुछ मन परसान रहेगा आप जो है अधिक भाग दौर के कान जो है आपका मन थोड़ा सा परसान हो सकता है थोड़ा विचलित हो सकता है थोड़ा ठकावन महसूस कर सकते हैं धार्मिक व्यस्तता वैंग धार्मिक कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी आपकी जो रूची है वो धर्म के कारियों अगर कोई आता है तो आपकी रूची उसमें रहेगी और कमी बुधी ब्रह्म आदी शमस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है जो है थोड़ा बहुत समस्या तो हर किसी के पास होता है उससे आपको सामना करना पड़ सकता है आपकी रास यही कहती है किसी प्रियमित्र से आपको जो है धोखा मिल सकता है किसी अंजान या किसी दूसरे ब्यक्ति से नहीं आपका कोई अपना ही आपको धोका दे सकता है इस बात को आप अच्छी तरीके से समझ लें कि आपका कोई प्रियमित्र ही आपको धोका दे सकता है तो उमीद करता हूँ कि आप सब कुछ समझ गये होंगे अगर समझ गए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और मेरे चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला प्रेश जरूर कीजेगा क्योंकि मैं हर रोज आपकी राज़फल आपकी भाग के रेखा जो बताती हैं वो आप मैं आपको सेयर करता रहूँगा तो चली दूस्त आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए जै शीक्रिष्न जै मातारादेरादे